साथियों नमस्कार। panchang dekhna sikhe tatha jyotish bane channel में आप लोगों को हार्दिक स्वागत करता हूँ। साथियों, हमेशा की भांति आज भी मैं आप लोगों के सामने उपस्थित हूँ और आज एक नई रोचक बातें आप लोगों के सामने रखने जा रहा हूँ, जिसे आप लोगों को सुनने में अच्छा भी लगेगा और इससे आपको लाभ भी प्राप्त होगा। आप इसको सुने, समझें। जो हम लोग आज चर्चा करने जा रहे हैं वो है वार के अनुसार तिलक कौन लगाएँ, कैसा तिलक लगाएँ, उसके लगाने के फल क्या हैं और उसे हमें क्या प्राप्ति होती है, उससे कौन ऊर्जा हमें प्राप्त होती है, उसके क्या ग्रह गोचर की जो प्रभाव हैं, क्या उसके दोष जो हैं क्या वो दूर होते हैं, क्या स्थिति से हमें किस प्रकार से किसका पूजन करना चाहिए, कौन तिलक लगा करके किसकी पूजा करनी चाहिए, किस दिन क्या करना चाहिए, इन सब बातों की चर्चा हम लोग आज करेंगे और सुनेंगे और समझेंगे। तो अब हम लोग देखें वार के अनुसार, यानी तिलक जो है, एक छोटा सा मैं नमूना बनाकर आप लोगों के सामने रखा हूं ताकि आप लोग समझ सकते हैं और इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। जैसे सोमवार, सोमवार को सफ़ेद चंदन या भस्म लगाना चाहिए। इसी प्रकार हम आप लोगों को बताते हैं कि तिलक के कई प्रकार होते हैं। तिलक के जैसे भस्म, चंदन, रोरी, मृतिका, गोपी, सिंदूर आदि। चंदन में भी अलग-अलग प्रकार होते हैं। गोपी चंदन, हरी चंदन, सफ़ेद चंदन, गोखुल चंदन, गोमती चंदन। चंदन के तिलक लगाने से पापों का नाश होता है, नष्ट संकट से बचता है, बचाता है और माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा हमेशा बनी रहती है। तो हम लोग देखें सोमवार के दिन भगवान शंकर को का प्रिय होता है। सोमवार का दिन भगवान शंकर के लिए प्रिय माना जाता है तथा इस बार का स्वामी यानी इस दिन का स्वामी चंद्रमा होते हैं। चंद्रमा मन के कारक ग्रह कहे गए हैं। मन को काबू में रखने के लिए, मस्तिष्क को शीतल एवं शांत बनाए रखने के लिए सफ़ेद चंदन लगाना चाहिए।
अब आते हैं मंगलवार के दिन। मंगलवार के दिन हनुमान जी का दिन माना जाता है। इस दिन के स्वामी मंगल ग्रह हैं। मंगल लाल रंग के का हैं और इनका प्रतिनिधित्व लाल रंग का ही करते हैं। इस दिन लाल चंदन चमेली के तेल में घुला हुआ सिंदूर का तिलक भी लगा सकते हैं, यानी लाल चंदन या चमेली के तेल में मिला करके सिंदूर भी आप लगा सकते हैं। इससे ऊर्जा और कार्य क्षमता का विकास होता है। मन की उदासी तथा निराशा भी हट जाती है, दूर चली जाती है। आगे देखिए बुधवार। बुधवार के दिन, यह दिन माँ दुर्गा का दिन माना जाता है। वहीं भगवान गणेश का भी दिन माना जाता है। इस दिन के स्वामी ग्रह बुध हैं। इस दिन सूखे सिंदूर का तिलक लगाना चाहिए, इससे बौद्धिक क्षमता तेज होती है। आगे चलते हैं गुरुवार। गुरुवार के दिन हमें गोरोचन का तिलक, सफ़ेद चंदन पत्थर पर घिसा हुआ हमें उस चंदन का टीका लगाना चाहिए। बृहस्पति ऋषि देवताओं के गुरु हैं। इस दिन के देवता ब्रह्म हैं और इस दिन के स्वामी ग्रह बृहस्पति हैं। गुरुवार को पीला या सफ़ेद मिश्रित पीला रंग प्रिय होता है। चंदन को पत्थर पर घिसकर उसमें केसर मिलाकर भी तिलक लगा सकते हैं। हल्दी या गोरोचन भी लगा सकते हैं। इससे मन में पवित्रता और सकारात्मक ऊर्जा ऊर्जा का प्रवेश, सकारात्मक विचार का विकास होता है। अब देखें शुक्रवार का दिन। शुक्रवार का दिन भगवान विष्णु की पत्नी माँ लता लक्ष्मी यानी माता लक्ष्मी जी का है। इस दिन के स्वामी शुक्र ग्रह हैं। हालांकि इस ग्रह को दैत्यराज का भी दिन माना जाता है। इस दिन लाल चंदन हमें लगाना चाहिए या सुंदर सिंदूर भी लगाना चाहिए। इससे तनाव दूर होता है तथा भौतिक सुख सुविधाओं का भी वृद्धि होता है। साथियों, हमें सभी दिनों के लिए वार के अनुसार नियम उपाय बताए गए हैं।
आगे हम लोग देखें शनिवार का दिन। शनिवार के दिन यानी भस्म, लाल चंदन ये लगाना चाहिए। इस दिन भैरव, शनि और यमराज का दिन माना जाता है। इस दिन के ग्रह सभी जो उसके स्वामी होते हैं वो शनि माने जाते हैं। भस्म या लाल चंदन लगाएं, इससे भैरव महाराज प्रसन्न होते हैं, किसी प्रकार का नुकसान होने नहीं देते हैं। अब चलते हैं रविवार के दिन। रविवार के दिन लाल चंदन या हरी चंदन का तिलक हमें लगाना चाहिए। यह दिन भगवान विष्णु एवं सूर्य देव का दिन है। इस दिन का स्वामी सूर्य ग्रह होते हैं। सूर्य ग्रहों के राजा हैं। इस दिन लाल चंदन, हरी चंदन, जो ये आप सामने देख रहे हैं लिखा हुआ है, लाल चंदन एवं हरी चंदन लगाने से भगवान विष्णु की कृपा हमेशा बनी रहती है और निर्भयता भी आती है, डर मन से ख़त्म हो जाता है, लोगों को भय मुक्त जो है सूर्यदेव बनाते हैं। इस प्रकार हमें तिलक पर लगाने पर विचार करना चाहिए और वार के अनुसार हमें यह तिलक लगाना चाहिए। साथियों, यदि वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।